नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है hindi sahitya के आज की कड़ी में। आइए देखते हैं 25 महत्वपूर्ण क्वेश्चन pyq यानी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, जो कि आपके तैयारी में, आपके नॉलेज में, आपके बेसिक में, आपके कंसेप्ट में चार चाँद लगा देंगे। तो आइए देखते हैं, चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर जरूर करते रहिए। देखते हैं पहला क्वेश्चन है, यहाँ पे मतलब टॉपिक से भी दे दिया है, hindi sahitya ka itihas, youth competition का बुक है। मतलब आप समझते रहिए, hindi sahitya के इतिहास से ये सब क्वेश्चन है। इसके बाद जो अगला आएगा उसके ऊपर हेडिंग लिखा होगा। सरहपा का संबंध निम्न से किससे है? ऑप्शन है सिद्ध साहित्य, रासो काव्य, जैन काव्य या फिर नाथ साहित्य। तो सरहपा जो थे वह सिद्ध साहित्य के, आ, सिद्ध साहित्य के कवि हैं, उनका सिद्ध साहित्य से संबंध है। राहुल सांकृत्यायन ने इनका समय जो माना है सरहपा का, वह सात सौ उनहत्तर ईस्वी माना है। इनकी रचना दोहा कोश है। सरहपा के अन्य नामों की बात की जाए तो सरहपाद, सरोज वज्र तथा राहुल भद्र है। अगला क्वेश्चन की बात की जाए, बड़ा कर लें इसे हचाक से बड़ा किसी। क्वेश्चन नंबर दो, दो मतलब अगला है, क्वेश्चन नंबर पे मत जाइए, वन टू थ्री फोर ये तो चलता रहेगा, मतलब ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन आपके यहाँ पे हैं। निम्नलिखित में से कौन अष्ट छाप के कवि नहीं है? ऑप्शन है सूरदास, कुंभनदास, सुंदरदास, नंददास। आप मन में पहले ही सोच लीजिए, भले ही आपको आंसर दिखे फिर भी मन में सोच लीजिए कि आपको आता था, नहीं आता था तो अच्छे से पढ़िए, आता था तो रिवीजन कीजिए। सूरदास, कुंभनदास, सुंदरदास, नंददास, तो यहाँ अष्ट छाप के कवि पहले, दूसरे और तीसरे हैं, ए बी सी है, लेकिन चौथे जो सुंदरदास हैं वह नहीं है। सूरदास, कुंभनदास, नंददास हैं, सुंदरदास नहीं हैं। और अष्टछाप में आठ कवि आते हैं। अष्टछाप की स्थापना कब हुई थी? पंद्रह सौ पैंसठ में हुई थी। आचार्य रामचंद्र शुक्ल अपने hindi sahitya के इतिहास में कृष्ण भक्ति शाखा के कवियों का अनुक्रम इस प्रकार से देखते हैं। अष्टछाप में कुंभनदास, सूरदास, परमानंद दास के और कृष्णदास, के एस पी के ऐसे याद कर सकते हैं, के एस पी के, के एस पी के और जी सी सी एन, मतलब चार ऊपर चार नीचे। चार जो हैं, चार के गुरु वल्लभाचार्य हैं और चार के गुरु विट्ठलनाथ हैं, यह भी याद रखिए। तो कुंभनदास का समय कुंभनदास, सूरदास, परमानंद दास, कृष्णदास, गोविंद स्वामी, छेद स्वामी, चतुर्भुज दास, नंददास, यह आठों अष्टछाप के कवि हैं। कुंभनदास, सूरदास, परमानंद दास, कृष्णदास, यह इनके गुरु कौन है? वल्लभाचार्य। जबकि गोविंद स्वामी, छेद स्वामी, चतुर्भुज दास, नंददास, इनके गुरु कौन है? विट्ठलनाथ। कुंभनदास का जन्म देखते हैं चौदह सौ अड़सठ में हुआ था, जमुनावती उत्तर प्रदेश में। सूरदास चौदह सौ अठहत्तर में सीही उत्तर प्रदेश में। परमानंद दास का जन्म चौदह सौ तिरानवे कन्नौज उत्तर प्रदेश में। कृष्णदास का जन्म हुआ था चौदह सौ छियानवे चिलोत्रा गुजरात में हुआ था। तो यह हो गए आपके वल्लभाचार्य के ऊपर के चार शिष्य। इसके बाद गोविंद स्वामी का जन्म पंद्रह सौ पाँच आंतरिक राजस्थान में। छेद स्वामी का जन्म पंद्रह सौ पंद्रह में मथुरा उत्तर प्रदेश में। चतुर्भुज दास का पंद्रह सौ तीन में जमुनावती उत्तर प्रदेश में।
नंददास का पंद्रह सौ तैंतीस में रामपुर, उत्तर प्रदेश में। यानी कुंभन दास और चतुर्भुज दास का जन्म एक ही जगह पे हुआ था। आगे देखते हैं बिहारी किस धारा के कवि हैं, बिल्कुल इजी क्वेश्चन। ऑप्शन है रीति सिद्ध, रीति मुक्त, रीतिबद्ध या फिर स्वच्छंद कवि। तो सही जवाब है रीति सिद्ध कवि हैं आपके बिहारी। बिहारी का जन्म पंद्रह सौ पंचानवे ईस्वी में हुआ था। बिहारी की एकमात्र रचना कौन सी है? बिहारी सतसई। इसी के रचना के चलते ये पूरे मतलब हिंदी साहित्य में विख्यात हो गए हैं। अगला क्वेश्चन है, अंग्रेजी स्वच्छंदतावादी काव्य का प्रभाव हिंदी की किस काव्यधारा पर दिखाई देता है? ऑप्शन है प्रगतिवाद, प्रयोगवाद, छायावाद, नई कविता। तो जो इसका सही जवाब है कि अंग्रेजी स्वच्छंदतावादी काव्य का प्रभाव हिंदी की किस काव्य धारा पर दिखाई पड़ता है? तो छायावादी कवि पे दिखाई पड़ता है। छायावाद का समय वही उन्नीस सौ अठारह से छत्तीस है। छायावाद काल में स्वच्छंदता को बढ़ावा दिया गया था तथा विचारों की उन्मुक्त स्वतंत्रता दिखलाई पड़ती थी। अगला क्वेश्चन है, दुख ही जीवन की कथा रही, क्या कहूँ आज जो नहीं कही। दुख ही जीवन की कथा रही, क्या कहूँ आज जो नहीं कही। उपर्युक्त पंक्तियाँ किस कविता से उद्धृत हैं? तो सही जवाब है आपका सरोज स्मृति। बाकी ऑप्शन राम की शक्ति पूजा, कुकुरमुत्ता और तुलसीदास है, लेकिन सही जवाब है सरोज स्मृति। और यह किसकी है? निराला की है, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, जिनका जन्म अठारह सौ निन्यानवे में हुआ था। तो निराला की सरोज स्मृति से है, जो कि सिलेबस में लगा हुआ है। बाकी देख सकते हैं अन्य राम की शक्ति पूजा से, निराला की ही राम शक्ति की पूजा से एक पंक्ति है, धिक धिक जीवन जो पाता ही आया है, विरोध धिक साधन जिसके लिए सदा ही किया शोध। आगे तुलसीदास, इनकी रचना तुलसीदास, निराला की रचना तुलसीदास से एक काव्य पंक्ति है, होगा फिर से दूरधर्ष समर, जड़ से चेतन का निशी समर, कवि के प्रति छवि से जीवन हर जीवन भर। अगला क्वेश्चन है, समय देवता किस कवि की कविता है? ऑप्शन है केदारनाथ अग्रवाल, नागार्जुन, नरेश मेहता या फिर माखनलाल चतुर्वेदी। तो समय देवता किस कवि की कविता है? तो यह नरेश मेहता की है, नरेश मेहता, ठीक है। अब बाकी नागार्जुन की कविताओं की बात की जाए तो बादल को घिरते देखा है, पाषाणी, सिंदूर तिलकित भाल, तुम्हारी दंतुरित मुस्कान, पांच पूत भारत माता के, कालिदास हरिजन गाथा तथा अकाल और उसके बाद। अकाल और उसके बाद ये किसका है? नागार्जुन की। जबकि कैदी, कोकिला, पुष्प की अभिलाषा ये सब माखनलाल चतुर्वेदी की है। आगे प्रेमचंद किस प्रवृत्ति के उपन्यासकार हैं? प्रवृत्ति मतलब प्रवृत्ति, टेंडेंसी। ऑप्शन है आदर्शवादी, यथार्थवादी, आदर्शोन्मुख यथार्थवादी, यथार्थोन्मुख आदर्शवादी। तो जो इसका सही जवाब है ना कि वह आदर्श भी है और आदर्श उन्मुख यथार्थवादी उपन्यासकार माने जाते हैं। आदर्श भी है, यथार्थ भी है। प्रेमचंद का जन्म 1880 में हुआ था। गोदान इनका मतलब वही है, उपन्यास सम्राट गोदान सबसे ज़्यादा फेमस। तो गोदान 1936 का है, जब इनकी मृत्यु हुई थी उसी साल का प्रकाशन है।
जो इनका सबसे ज़्यादा फ़ेमस उपन्यास गोदान है, वह जीवन के आखिरी समय में लिखा गया था। तो आप इससे सीख सकते हैं कि जीवन के आखिरी तक हमें लड़ाई लड़नी है। अगला है अमृतलाल नागर के जीवनी परक उपन्यास खंजन नयन में किसके जीवन का चित्रण है? तो इसका सही जवाब है सूरदास। अमृतलाल नागर अमृतलाल नागर का जो है मानस का हंस, उसमें तो तुलसीदास का है और यह जो खंजन नयन है इसमें सूरदास का जीवन का चित्रण है। खंजन नयन उन्नीस सौ इक्यासी सूरदास के जीवन पर तथा मानस का हंस उन्नीस सौ बहत्तर का है। नेट के सिलेबस में तुलसीदास के जीवन पर आधारित है। अमृतलाल नागर के जन्म की बात की जाए तो 1916 में हुआ था। अगला है रस आखेटक रस आखेटक के रचनाकार कौन है? ऑप्शन है हजारी प्रसाद द्विवेदी, विद्यानिवास मिश्र, शरद जोशी या फिर कुबेरनाथ राय। तो इसका सही जवाब है रस आखेटक के रचनाकार कौन है? कुबेरनाथ राय हैं। कुबेरनाथ राय भी सिलेबस में हैं। देखिए इनके रचनाओं की बात की जाए तो प्रिया नीलकंठी उन्नीस सौ अड़सठ का, रस आखेटक उन्नीस सौ सत्तर का, गंधमादन उन्नीस सौ बहत्तर, विषाद योग उन्नीस सौ तिहत्तर, महाकवि की तर्जनी उन्नीस सौ उन्यासी, निषाद बांसुरी उन्नीस सौ चौहत्तर इत्यादि कुबेरनाथ राय के क्या है? निबंध संग्रह हैं। यही निबंध ही इनका सिलेबस में है। कुबेरनाथ राय को क्या कहा जाता है? ललित निबंधकार। कैसा? रस धर्मा ललित निबंधकार। बाकी देखते हैं अशोक के फूल, कल्पलता, मध्यकालीन धर्म साधना, विचार और वितर्क, विचार प्रवाह, कुटज, साहित्य सहचर, आलोक पर्व इत्यादि हजारी प्रसाद द्विवेदी का उपन्यास है। हजारी प्रसाद द्विवेदी का जन्म कब हुआ था? हजारी प्रसाद द्विवेदी का जन्म हुआ था 1907 में। यह भी प्रमुख ललित निबंधकार हैं। बाकी अशोक के फूल उन्नीस सौ अड़तालीस, कल्पलता उन्नीस सौ इक्यावन, मध्यकालीन धर्म साधना उन्नीस सौ बावन, विचार और वितर्क उन्नीस सौ सत्तावन, विचार प्रवाह उन्नीस सौ उनसठ, कुटज उन्नीस सौ चौंसठ, साहित्य सहचर उन्नीस सौ पैंसठ, आलोक पर्व उन्नीस सौ बहत्तर का है। इसके बाद जैसे कि जीप पर सवारी लिया उन्नीस सौ इकहत्तर का है, हम भ्रष्टन के भ्रष्ट हमारे, किसी बहाने उन्नीस सौ इकहत्तर, रहा किनारे बैठ उन्नीस सौ बहत्तर, तिलिस्म तिलस्म उन्नीस सौ तिहत्तर, तिलस्म ही है, तिलिस्म नहीं तिलस्म, तो तिलस्म उन्नीस सौ तिहत्तर, दूसरी सतह उन्नीस सौ पचहत्तर, यत तत् सर्वत्र यह दो हज़ार का है। यह किसका है? शरद जोशी का निबंध संग्रह है। और इधर क्या है? छितवन की छाँ उन्नीस सौ तिरपन का, हल्दी दूब उन्नीस सौ पचपन, तुम चंदन हम पानी उन्नीस सौ सत्तावन, मेरे नाम का मुकुट भी गिरा सिलेबस में लगा हुआ है, या उन्नीस सौ चौहत्तर का, संचारणी उन्नीस सौ बयासी का, अंगद की नियति नियति उन्नीस सौ चौरासी, शेफाली झर्रे उन्नीस सौ नवासी, फागुन दई रे दिना फागुन दुई रे दिना उन्नीस सौ चौरानवे, सीरीज़ की यादें उन्नीस सौ पंचानवे। यह सब विद्या निवास मिश्र के निबंध संग्रह है। याद रखिए कि मेरे राम का मुकुट भीग रहा है, यह भी नेट के सिलेबस में लगा हुआ है। अगला है कौन सा हरिशंकर परसाई की रचना नहीं है? चार ऑप्शन है, तीन है, एक नहीं है। कौन सा नहीं है? तो जीप पर सवारी लिया नहीं है। यह किसका है? शरद जोशी का है ना, अभी देखे ऊपर। बाकी विकलांग श्रद्धा का दौर, ठिठुरता हुआ गो ठिठुरता हुआ गणतंत्र और प्रेमचंद के फटे जूते, यह सब किसका है? हरिशंकर परसाई का है।
हम्म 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 पगडंडियों, इनका मतलब कि रचनाओं को देखें तो पगडंडियों का जमाना उन्नीस सौ छाछठ, सदा सदाचार की ताबीज उन्नीस सौ सड़सठ, ठिठुरता हुआ गणतंत्र उन्नीस सौ सत्तर, वैष्णव की फिसलन उन्नीस सौ सड़सठ, ये कहाँ से सड़सठ लिखा है ना, इसको थोड़ा सा चेक करना होगा। और इसके बाद है आपका विकलांग, मतलब इसका जो प्रकाशन वर्ष है वैष्णव की फिसलन का उन्नीस सौ सड़सठ ही हो सकता है। विकलांग श्रद्धा का दौर उन्नीस सौ अस्सी, तुलसीदास चंदन घिसा उन्नीस सौ छियासी, कहत कबीर उन्नीस सौ सतासी, आवारा भीड़ के खतरे उन्नीस सौ अट्ठानवे, प्रेमचंद के फटे जूते, हरिशंकर परसाई के निबंध संग्रह हैं। जीप पर सवारी लिया उन्नीस सौ इकहत्तर, हम भ्रष्टन के भ्रष्ट हमारे किसी बहाने उन्नीस सौ इकहत्तर, राह किनारे बैठे उन्नीस सौ बहत्तर, तिलस्म उन्नीस सौ तिहत्तर, दूसरी सतह उन्नीस सौ पचहत्तर, यत्र तत्र सर्वत्र दो हज़ार इत्यादि शरद जोशी के निबंध संग्रह हैं। आगे है एक बूंद सहसा उछली किस विधा की रचना है? यात्रा वृत्तांत, संस्मरण, निबंध और रेखा चित्र। तो एक बूंद सहसा उछली यात्रा वृत्तांत है। आ, किसका है? सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय का है। और यह विदेशी आ, विदेशी जीवन पर आधारित है, जबकि अरे यायावर रहेगा याद, यह भी यात्रा वृत्तांत है, यह भारतीय यात्रा के वृत्तांत के बारे में इसमें है। और अरे यायावर रहेगा याद उन्नीस सौ तिरपन का है, जबकि सहसा उछली एक बूंद सहसा उछली उन्नीस सौ साठ का है। अगला है आलोचक के मुख से किस आलोचक के व्याख्यानों का संकलन है, मतलब इसी नाम से आलोचक के मुख से, तो यह किस आलोचक का व्याख्या का संकलन है? तो सही जवाब है ऑप्शन सी नामवर सिंह। और यह किस सन का रचना है? 2005 का। अगला है मेरे राम का मुकुट भीग रहा है किसकी रचना है? तो इजी क्वेश्चन नेट के सिलेबस में लगा हुआ है, विद्यानिवास मिश्र का है। बाकी इनके रचना निबंध संग्रहों को देखते हैं। चितवन की छाव उन्नीस सौ तिरपन, हल्दी दूब उन्नीस सौ पचपन, तुम चंदन हम पानी उन्नीस सौ सत्तावन, मेरे राम का मुकुट भीग रहा है उन्नीस सौ चौहत्तर, संचारणी उन्नीस सौ बयासी, अंगद की नियति उन्नीस सौ चौरासी, सीरीज की याद आई नहीं, इससे पहले है अंगद की नियति उन्नीस सौ चौरासी, फिर शेफाली झर रही उन्नीस सौ नवासी, फागुन दो रे दिना उन्नीस सौ चौरानवे, सीरीज की याद आई उन्नीस सौ पंचानवे इत्यादि डॉक्टर विद्यानिवास मिश्र के प्रमुख निबंध संग्रह हैं। इसके अलावा प्रिया नीलकंठी उन्नीस सौ अड़सठ, रसा कटक उन्नीस सौ सत्तर, गंधमादन उन्नीस सौ बहत्तर, विषाद योग उन्नीस सौ तिहत्तर, महाकवि की तर्जनी उन्नीस सौ कहा है उन्यासी, उन्नीस सौ उन्यासी, निषाद बांसुरी उन्नीस सौ चौहत्तर इत्यादि कुबेरनाथ राय के निबंध संग्रह हैं। और कुबेरनाथ राय भी क्या हैं? ललित निबंधकार हैं। कुछ चंदन कुछ कपूर की, कुछ चंदन की कुछ कपूर की उन्नीस सौ इकहत्तर, चिंतन मुद्रा उन्नीस सौ सतहत्तर, अनुचिंतन उन्नीस सौ छियासी, आधुनिक Hindi sahitya के विशिष्ट पक्ष दो हज़ार चार आदि विष्णुकांत शास्त्री के निबंध हैं। ये सब विष्णुकांत शास्त्री के हैं। तो कुछ चंदन के कुछ कपूर की, ये सब वाला। आगे जो है यह गुलाब राय का है ठलुआ क्लब, फिर निराश क्यों, फिर मेरी असफलताएं, मेरे मकान, मेरे नापिताचार, मेरे दैनिकी एक पृष्ठ, प्रीति भोज अध्ययन और आस्वाद, प्रमुख सॉरी प्रबंध प्रभाकर उन्नीस सौ चौवन का, मेरे निबंध उन्नीस सौ पचपन का है इत्यादि बाबू गुलाब राय के निबंध संग्रह हैं।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा मार्क्सवादी आलोचक नहीं है? नहीं है मतलब कि तीन है, एक नहीं है, तो राम स्वरूप चतुर्वेदी नहीं है, नहीं है मार्क्सवादी आलोचक, और सब हैं। शिवदान सिंह चौहान भी है, प्रकाश चंद्र गुप्त और शिव कुमार मिश्र, ये सब हैं, बस राम स्वरूप चतुर्वेदी नहीं है। राम स्वरूप चतुर्वेदी का जन्म 1931 में हुआ था। भाषिक संवेदना और आधुनिक बोध तथा नई समीक्षा के आलोचक माने जाते हैं, जबकि शिवदान सिंह चौहान, शिव कुमार मिश्र, प्रकाश चंद्र गुप्त, नेमीचंद जैन, शमशेर बहादुर सिंह, रामविलास शर्मा, मुक्तिबोध, नामवर सिंह, अमृत राय, नांगे राघव, विश्वनाथ त्रिपाठी, विश्वम्भर नाथ उपाध्याय, रमेश कुंतल के मेघ धनंजय, रमेश कुंतल मेघ, धनंजय वर्मा, नंद किशोर नवल, मैनेजर पांडे, शंभुनाथ आदि मार्क्सवादी या फिर प्रगतिवादी आलोचक माने जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, कौन सी आलोचना कृति विजयदेव नारायण शाही की है? कौन सी है? तो इसका सही जवाब है जायसी है। जायसी विजयदेव नारायण शाही का है। जायसी का जो है विजयदेव नारायण शाही, जायसी जो इनकी रचना है विजयदेव नारायण शाही की उन्नीस सौ तिरासी की है। सूरदास 1945 की रचना है ब्रजेश्वर शर्मा की। साहित्यालोचन 1922 का है श्याम सुंदर दास का। रस मीमांसा उन्नीस सौ उनचास का है रामचंद्र शुक्ल का है। हाँ अपने यही शुक्ल, हिंदी साहित्य का इतिहास वाले। अच्छा, अगला है आप ग्रामेटोलॉजी के लेखक कौन है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर एक जाग जाक दरीदा है आप ग्रेमोटा ग्रामेटोलॉजी के। इसके अलावा the end of man, right and difference उन्नीस सौ अठहत्तर जाक दरीदा की रचना है, ठीक है। इसके अलावा भी the end of man, right and difference, right and difference कब का है? उन्नीस सौ अठहत्तर का है। जाक दरीदा का जन्म कब हुआ था? उन्नीस सौ तीस में। जाक दरीदा को विखंडनवाद का प्रवर्तक माना जाता है और पाल दी मान विखंडनवाद के प्रबल समर्थक माना जाता है। दरीदा तो है ही, लेकिन पाल दी मान को प्रबल समर्थक माना जाता है। अगला क्वेश्चन है, खड़ी बोली के विकास में फोर्ट विलियम कॉलेज का विशिष्ट योगदान है क्योंकि क्यों क्यों है? तो इसका देखते हैं सही जवाब ए और सी है। अंग्रेजों ने खड़ी बोली के विकास को प्रमुखता दी और सी है खड़ी बोली में साहित्यिक लेखक युग की आवश्यकता थी। ए सी बी, ये कैसे दिले ऑप्शन यार, और कोई छूट गया क्या? ए सी और बी, ए बी सी। खड़ी बोली के प्रशिक्षण से विविध साहित्यिक विधाओं में सृजन हुआ, तो ए बी सी यहाँ पे सही है।
फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना अठारह सौ में हुई थी। कलकत्ता ने साहित्यिक विधाओं के सृजन में योगदान न देकर केवल खड़ी बोली का प्रथम प्रश्रय प्रदान किया था तथा खड़ी बोली हिंदी की सर्वप्रथम शुरुआती भी किया था। अगला क्वेश्चन है, ब्रजभाषा में गीतात्मकता स्वाभाविक रूप से आ जाती है। ब्रजभाषा में पुरुष परुष वर्णों का अभाव है। देखिए इसका सही जवाब है, ये कैसे दिले है, दो है ना। <laughs> ऑप्शन नंबर बी सही है, ए मतलब पूरा सही नहीं है, आंशिक सही है और बी पूरी तरह से सही है। ब्रजभाषा में गीतात्मकता स्वाभाविक रूप से आती है, पर ऐसा हमेशा नहीं होता। ब्रजभाषा में कोमल वर्णों की, वर्गों की बहुलता है तथा परस वर्णों की कमी है। अगला है, नई कविता में नए मनुष्य की प्रतिष्ठा हुई, ऑप्शन ए। बी है, नई कविता में व्यक्त मनुष्य का द्वंद्व अंशतः आयात, आयातित है, तो अंशतः नहीं, ज़्यादा आयातित है, तो पहली बात सही है, दूसरी बात गलत है। ऑप्शन नंबर ए सही है। यहाँ पे नई कविता परंपरागत कविता से आगे नए भावबोधों की अभिव्यक्ति के साथ ही नए मूल्य और नए शिल्प विधान, लघु मानव इत्यादि का अन्वेषण करते हैं। इसके दो प्रमुख तत्व हैं, अनुभूति की सच्चाई और बुद्धिमूलक यथार्थवादी दृष्टि। इसमें व्यक्त मनुष्य का द्वंद्व पाश्चात्य प्रभावित है। अगला है क्वेश्चन नंबर बीस, छायावाद की निम्नलिखित विशेषताएं हैं। क्या क्या विशेषताएं हैं यहाँ पे देखना है। तो छायावाद की जो जो विशेषताएं हैं उसको हम यहाँ पे देखेंगे। डी सही है, यानी कि A C B B C A B C ऐसे लिखे थे ना, A B C A B C पूरी तरह सही है और डी आंशिक रूप से सही है। तो देखते हैं क्या है। आत्म अनुभूति की अभिव्यक्ति सही है, साम्राज्य, साम्राज्यवाद के प्रति विद्रोह यह भी सही है, छायावाद सौंदर्य के प्रति अत्यधिक आकर्षण यह भी सही है, छायावाद रहस्यवाद का पर्याय है यह भी सही है, यानी कि सभी सही है। और जो डी है वो थोड़ा सा सही है। अगला क्वेश्चन है इक्कीस, इतिहास ग्रंथों का कालक्रमानुसार सही क्रम क्या होगा? ऑप्शन है हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास, हिंदी साहित्य की भूमिका, हिंदी साहित्य का इतिहास, मिश्र बंधु विनोद। मतलब सबको रचना सन पता रहेगा तो फिर आसानी से यहाँ पे हम कर लेंगे। देखिए इसके सही की बात की जाए तो सबसे पहले आएगा मिश्र बंधु विनोद, फिर हिंदी <laughs> फिर हिंदी साहित्य का इतिहास, फिर हिंदी साहित्य की भूमिका, फिर उसके बाद हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास। यहाँ पे देख सकते हैं मिश्र बंधु विनोद उन्नीस सौ तेरह का है, मिश्र बंधु ने लिखा था। हिंदी साहित्य का इतिहास उन्नीस सौ उनतीस, रामचंद्र शुक्ल। हिंदी साहित्य की भूमिका उन्नीस सौ चालीस, हजारी प्रसाद द्विवेदी। हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास उन्नीस सौ अड़तीस, रामकुमार वर्मा। अड़तीस है तो इसको पहले आना चाहिए, लेकिन आप लेट करेंगे तो मतलब कोई भी लेट करेगा तो वह आगे पीछे हो सकता है। यानी कि हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास और सबसे लास्ट में आपका हिंदी साहित्य की भूमिका आना चाहिए, लेकिन दिए गए ऑप्शन में वैसा कोई नहीं है, इसीलिए दे दिया गया है, इसीलिए दे दिया गया है। लेकिन सही चीज़ों को आप जानते हुए चलिए कि थोड़ा बहुत गलत भी रहेगा तो उसको हम लोग सही करते हुए चलेंगे। अगला है गोस्वामी तुलसीदास की रचनाओं का सही क्रम क्या होगा? ऑप्शन है गीतावली, दोहावली, विनय पत्रिका, रामचरितमानस। तो इसका सही जवाब है option number B, Goswami Tulsidas की रचनाओं का सही क्रम क्या होगा? रामचरितमानस, दोहावली, गीतावली और विनय पत्रिका।
सही है ना, यही तो सही है। सबका सन भी देखना है। गोस्वामी तुलसीदास का जन्म पंद्रह सौ बत्तीस, वैराग संदीपनी संवत सोलह सौ छब्बीस, रामाज्ञा प्रश्नावली दोहावली रामायण संवत सोलह सौ सत्ताईस, राम लक्ष्मण अशोक सोलह सौ अट्ठाईस, जानकी मंगल संवत सोलह सौ उनतीस। अगला रामचरित मानस संवत सोलह सौ इकतीस का, पार्वती मंगल संवत सोलह सौ तिरालीस, कृष्ण गीतावली संवत सोलह सौ तिरालीस, गीतावली पदावली रामायण संवत सोलह सौ तिरपन, विनय पत्रिका विनय विनय पत्रिका का विनयावली राम गीतावली है संवत सोलह सौ तिरपन। दोहावली दोहावली कब का? संवत सोलह सौ चालीस। बरवा रामायण बरवा संवत सोलह सौ तीस। कवितावली या मतलब कवितावली या फिर कवितावली इसको कहा जाता है, हनु, हनुमान बाहु को संवत सोलह सौ इकतीस में। अगला है जन्म तिथि के दृष्टि से द्विवेदी युगीन कवियों का सही अनुक्रम क्या होगा? ऑप्शन है श्रीधर पाठक, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, मैथिली शरण गुप्त, राम नरेश त्रिपाठी। तो इसको जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर एक सही है। कहाँ गया एक सही है? तो सबसे पहले श्रीधर पाठक आएंगे, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध आएंगे, मैथिली शरण गुप्त आएंगे, फिर राम नरेश त्रिपाठी आएंगे। सबका सन देखते हैं। श्रीधर पाठक अठारह सौ उनसठ, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध अठारह सौ पैंसठ, श्रीधर पाठक अठारह सौ उनसठ या पैंसठ हो गए, मैथिली शरण गुप्त अठारह सौ छियासी, जयशंकर प्रसाद अठारह सौ, जयशंकर कहाँ से आ गए, राम नरेश त्रिपाठी अठारह सौ नवासी में है, और जयशंकर का भी, जयशंकर प्रसाद का भी यही है लगभग। अगला क्वेश्चन है, आधुनिक हिंदी के निम्नलिखित कृतियों का प्रकाशन काल से दृष्टि से सही अनुक्रम क्या होगा? तो ऑप्शन एक है आत्मजयी, कनुप्रिया, उर्वशी और यशोधरा। तो डायरेक्ट मतलब यहाँ पे आप कर सकते हैं आत्मजयी, कनुप्रिया, उर्वशी और यशोधरा। यशोधरा उन्नीस सौ बत्तीस मैथिली शरण गुप्त का है, उर्वशी उन्नीस सौ इकसठ, रामधारी सिंह दिनकर, कनुप्रिया उन्नीस सौ उनसठ, धर्मवीर भारती, आत्मजयी उन्नीस सौ पैंसठ का है, कुंवर नारायण का है। तो यहाँ पे हमने देखा। अगला और आखिरी क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से पाश्चात्य समीक्षकों का जन्म की दृष्टि से सही अनुक्रम क्या होगा? तो 25 नंबर का दूसरा ऑप्शन सही है। सबसे पहले आएंगे प्लेटो, फिर उनके शिष्य अरस्तु आएंगे, उसके बाद लोंजाइनस, फिर कॉलरीज आएंगे। प्लेटो, अरस्तु, लोंजाइनस और कॉलरीज, इनका सन देखें, सन देखने के लिए समय ही नहीं है, बार बार आते रहते हैं, मुरझा जाते हैं, मुरझा जाते हैं, ये कैसा शब्द है। तो यहाँ पे 25 क्वेश्चन हमने किया। आपको कैसा लगा hindi sahitya में आप ज़रूर बताइए, कमेंट कीजिए, और टेलीग्राम से भी जुड़ सकते हैं जिसका जो कि लिंक है डिस्क्रिप्शन में भी है, और उसका लिंक कहाँ पे है आपका मैसेज बॉक्स में पिन किया हुआ भी है, तो वहाँ पे जुड़ सकते हैं। आप अपने सुझाव ज़रूर बताइए, अच्छा लगा, ख़राब लगा, कैसा लगा, और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, लाइक शेयर भी करते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।